नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, ये जो पौधा है, ये एक लता होती है दोस्तों, इसकी जो है सब्ज़ी बनती है और इसको पहाड़ी में साधु कहते हैं। साधु की जो सब्ज़ी होती है दोस्तों, सर्दी में अगर आप खा लेते हैं तो आपको कभी भी सर्दी का एहसास नहीं होता है। इसको कंदमूल भी कहते हैं। पिछले ज़माने में पुराने लोग जो थे, बुढ़े लोग जो थे, जो हमारे बुज़ुर्ग वगैरह हुआ करते थे, तो वो इसकी सब्ज़ी ज़्यादा खाते थे। तो आजकल लोगों को इसके बारे में कोई पता नहीं होता है कि ये क्या चीज़ है। तो दोस्तों मैं आज आपको ये पत्तियाँ दिखा रहा हूँ। इसकी पत्तियाँ होती हैं, इसकी छः पत्ते हैं इसमें, देख सकते हैं, सिक्स पत्ती कहते हैं इसको, छः पत्ते लगते हैं इसके ऊपर, तो इसको साधु कहते हैं। तो दोस्तों इसके जो तना होता है, तने के पास इसमें एक जैसे जिमीकंद होता है ना, जिमीकंद की तरह होती है। जब जानवर जैसे सुअर वगैरह होते हैं तो सुअर इसके तने को खाते हैं। जो लोग इसका तना खाते हैं तो उनको सर्दी नहीं लग जाए, जितनी भी सर्दी हो, अगर आप एक बार इसकी सब्ज़ी खा लें तो आपको कभी भी सर्दी का एहसास नहीं होता। तो दोस्तों अभी देखते हैं इसकी जो तना कहाँ पर है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये इसका तना है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं। अब हम इसका तना निकालेंगे। इसके तने के नीचे जो इसकी वो मिलेगी, गुठली होती है मोटी सी, तो उस गुठली को निकालेंगे, तो उसको साधु कहते हैं। तो दोस्तों इसको कंदमूल भी कहते हैं। मैं काफ़ी दिनों से सोच रहा था आपको इसको वीडियो बनाई जाए, थोड़ा ध्यान से करना है। आप इसको फिर कहीं भी बीज सकते हो, अपने घर में कहीं भी आपको मिलता है ये, तो आप इसको, ये देखो दोस्तों, एक तो ये है, ये तो मैं इसको भेजूँगा घर पर, ये छोटा है तो इसके अभी देखते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, क्योंकि ऐसी वीडियो आपको काफ़ी कम लोग बताएंगे जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों इसका जो तना होता है, ध्यान से देखना है, कंदमूल होता है और ये बहुत बड़ा होता है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। साधु जो होता है, तो दोस्तों हमने निकाल लिया, ये देखो, ये इसकी जड़ के पास मिला है। इसकी सब्ज़ी बनती है, ये जिमीकंद की तरह होता है, इसको जिमीकंद की तरह बनाते हैं। तो दोस्तों आज आप लोगों ने देखा कि हम कंदमूल कैसा होता है और कैसे ये जिमी, ये जो इसके जो दोस्तों टेस्ट होता है, बहुत स्वाद होता है। जिमीकंद आपने खाया है, जिमीकंद से ही स्वाद होता है, मगर जिमीकंद एक नॉर्मल होता है। जब आप ये चीज़ खाते हो तो इससे आपका जो शरीर है हमेशा फिट रहता है और ये हमारे शरीर की 99 परसेंट बीमारियों को ख़त्म कर देता है। जो लोग इसका सेवन करते हैं वो हमेशा हिष्ट पुष्ट और हट्टे कट्टे रहते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें। ये मैं फिर से पत्तियाँ दिखा रहा हूँ आपको। तो दोस्तों इसको साधु भी कहते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर शेयर करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।